उनके अधीन मामले सभा पटल पर रखने की इजाज़त दी जाती है मान्य ग्रम अंती जी मान्य अध्यक्जी भारतिय सेना को नागा लेंड के मौन जिले के तीजित क्षेत्र में तीरू गाउं के पास उग्रवादियों की आवाजाही की सुचना मिली थी इसके आधार पर सेना के 21 पेरा कमांडो के एक दस्ते ने दिनांग 4 बार 2021 की साम को संदीक दिक्षेत्र में अम्बूस लगाया था अम्बूस के दोरान एक वहन अम्बूस के स्थान के समिप पहुँचा उसे रूखने का इसारा और प्रयास किया गया रूखने की बजाय वहन द्वारा उस जगह से तेजी से निकलने का प्रयास किया गया जिसके उपरांत इस आसंका पर कि वहन में संदिक विद्रोही जा रहे थे वहन पर गोली चलाई गई जिससे वहन में सवार आठ व्यक्तियों में से 6 व्यक्तियों की मृत्ति हुई बाद में ये गलत पहचान का मामला पाया गया जो दो लोग गायल हुए थे उन्हें सेना द्वारा ही इलाज हेतु नद्दी की स्वास्त केंद्र में ले जाया गया यह समाचार प्राप्थ होने के बाद स्थानिक ग्रामिनों ने सेना की टुकडी को घेर लिया दो वाहनों को जला दिया और उन पर हमला किया इसके परिणाम सरुप सुरुकसा बलके एक जवान की मृत्ति हो गई तथा कई अन्य जवान गायल हो गए अपनी सुरुकसा में तथा भीड को तितर बितर करने के लिए सुरुकसा बलो को गोली चलानी पड़ी जिससे साथ और नागरीकों की मृत्ति हो गई तथा कुछ अन्य गायल हो गई स्थानिय प्रसाशन और पूलिस ने स्थिती को सामान्य करने के प्रयास किये हैं अभी स्थिती तनावपुन लेकिन नियंत्रण में बनी उलिए पूलिस महानिर्देशक नागलेन और आयुक नागलेन ने दिनाग 5 बार 21 को गटना स्थर का दोरा किया ताजित पूलिस थाने में गटना के बारे में प्राथमी की दर्ज की गई है और मामले की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए इस मामले को राज्य अपराज पूलिस टीम SIT का गठन किया गया है जिसे एक महा के अंदर जांच पूरी करने के निर्देश दिये गए हैं उपरोत गटना के पस्चात दिनांग 5 बारा 21 की साम में लगबग 200 लोगों की उद्वेलित भीड ने मोन सहर में असम राइफल की कंपनी ऑपरेटिंग बेस पर भीड ने COB के मकान में आग लगाई जिसके उपरां असम राइफल की टुकुडी को भीड को तितर बितर करने के लिए गोली चलानी पड़ी इसके कारण एक और नागरिक की मृत्य हो गई और एक अन्य गायल हो गया प्रभाविक शित्र में किसी और अप्रिय गटना को रोक किया गया है जिसमें कि नीर्दोस नागरिकों की दुखद मृत्यु के गटना करम पर अत्याधित जूख सैना द्वारा व्यक्त किया गया है सेना द्वारा इन दुरुभाग्यपूर्ण मृत्यु के कारण, कारणों की जांच उच्चतम स्तरपर की जा रही है और कानून के अनुसार सम्मूचित कारेवाही की जाएगी घटना की सुचना मिलने पर मैंने ततकाल नागेलेंड के घवरनर और मुख्यमंत्री जी से संपर किया गुरु मंत्राले द्वारा भी नागेलेंड के मुख्य सचीव और पुलिस महादिर्देशक से संपर किया गया कल पुड़े दिन स्थीती को मॉनिटर किया गया गुरु मंत्राले द्वारा तुरंत पुर्वत्तर के प्रभारी अपर सचीव को कोहीमा बेजा गया जहां उन्होंने आज सुबे नागेलेंड राजे सरकार के मुख्य सचीव एवं अन्य वरिष्ट अधिकारियों और अर् हो यह नीने लिया गया है कि सभी एजंचियों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि विद्रियों के खिलाप अभ्यान चलाते समय भविश्य में ऐसी कोई दुर्भाग के पुर्ण गटना की पुन्रावृति नहों सरकार स्थिती पर शुक्ष्मता से नजर रख रही है और में सान्ती और सोहाज सुनिश्चित करने के लिए आवस्यक्ता अनुसार जरूरी उपाई भी किये जा रहे हैं राज्यपदाद प्राधिकारियों ने एत्याद के तोर पर प्रभावित इलाकों में निशेदाग्या लागू की है भारत सरकार नागालेन में हुए इस दुर अनुसार